स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त ऑटो एंसिलरी सेक्टर से रिलेटेड शेयर के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आसानी से नेक्स्ट जो है Motherson Sumi बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को पता है Motherson Sumi जो कि Bonus और Split देने में विप्रो जैसी कंपनियों का बाप है। Motherson Sumi के साथ अगर मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ एक छोटी सी कंपनी का, इवन स्मॉल कैप कंपनी का, तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन स्मॉल कैप में रिस्क भी रहता है, वो चीज़ें आप लोगों को ज़रूर चेक करनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में इस छोटी सी कंपनी के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि अभी भी ऑलमोस्ट 70% डाउन है अपने All time high से। जी हाँ दोस्तों, तीन सौ सत्तर रुपये के करीब आज की डेट में ये शेयर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है, लगभग तीन बज के सोलह मिनट पे आज की डेट में पंद्रह जून आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो देख लीजिए sixty seven point eight three percentage अभी भी ये कंपनी डाउन है। Share market, स्टॉक मार्केट अपने All time high बनाता हुआ चला जा रहा है। तो आप लोगों को एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है यहाँ पे एक शेयर के अंदर, जो कि अभी भी ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंटेज डाउन है अपने All time high से। तो क्या एकाएक जाके यहाँ पे Investment कर देनी चाहिए? नहीं, पहले स्टडी करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, कि क्या यहाँ पे अपॉर्चुनिटी सच में बन रही है। तो वही आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि किस तरह से ये स्टॉक इतने नीचे गिरा हुआ है। इस कंपनी का आईपीओ लगभग 2019 के आसपास ही आया था, 2018 कहूँगा, सॉरी 2018 के आसपास आया था। उसके बाद से इस कंपनी में अच्छा खासा ये डाउनफॉल यहाँ देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद ये डाउनफॉल है यहाँ पे, तो रेगुलरली डाउनफॉल ही यहाँ पे होता रहा है। लेकिन पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न भी दिया है। जी हाँ दोस्तों, पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने 119% के रिटर्न जनरेट करके दिए हैं अपने शेयरहोल्डर को। और कंपनी का अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा फाइनेंशियल आंकड़े दे दूं, ये एक ऑटो एंसिलरी सेक्टर से रिलेटेड कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है और नेक्स्ट Motherson Sumi ये कंपनी बन सकती है। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, 5,724 करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, 62 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ये कंपनी हमें मिल रही है। अगर कंपनी के अंदर कैश इक्विवेलेंट की बात की जाए तो 105 करोड़ रुपए के कैश इक्विवेलेंट है और डेट अगर देखा जाए तो 504 करोड़ रुपए का है। जी हाँ दोस्तों, 504 करोड़ रुपए का डेट है। वहीं बात कर लेते हैं कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी की। तो कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है लगभग 9% के करीब और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड लगभग साढ़े दस प्रतिशत के करीब है। लेकिन वहीं बात करें जब हम कंपनी के सेल्स ग्रोथ की, तो ये नेगेटिव में है और प्रॉफिट ग्रोथ भी नेगेटिव में है। लेकिन प्रमोटर की होल्डिंग जहां हम देखते हैं तो प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी खासी है यहाँ पे 75% की। जी हाँ दोस्तों, शेयर के अंदर अच्छी खासी प्रमोटर होल्डिंग बनी हुई है।
कंपनी का रेवेन्यू चेक कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो रेवेन्यू देखेंगे तो 2019 तक हमेशा ये बढ़ता रहा था, उसके बाद 2020 में थोड़ा सा डिक्रीज़ हुआ और अगेन 2021 में ये रेवेन्यू इसका इंक्रीज़ हुआ है। तो 2019 में 12,036 करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट किया है कंपनी ने, ऑटो एंसिलरी सेक्टर की कंपनी है। 2020 में 11,121 करोड़ रुपए का और 2021 में 11,302 करोड़ रुपए का। तो स्मॉल कैप कंपनी इतना चलता रहता है अप डाउन, लेकिन जब हम नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो कंपनी के नेट प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा गिरावट आई है, जो कि आप लोगों के सामने है। आप लोग यहाँ पे इसको देख भी सकते हैं कि कितनी ज़्यादा यहाँ पे जो है ज़बरदस्त और ज़्यादा यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिल रही है। और ये देख लीजिए, कंपनी 2019 में 397 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट कमाती है, उसके बाद 2020 में मात्र 11 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाती है और 2021 में नेगेटिव में कंपनी चली जा रही है, क्योंकि कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ गए हैं और इसकी वजह से कंपनी का जो टोटल नेट प्रॉफिट बन के आया माइनस छः सौ चौंसठ करोड़ रुपए का। और यही वजह है कि इस शेयर में आप लोगों को 2020 में, 2021 में यहाँ पे नेक्स्ट ईयर क्या होने वाला है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि 2021 तक के ये जो आंकड़े हैं ये 2020 कब तक के आंकड़े हैं, 2020 तक के आंकड़े हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आगे कैसे इसका जो है फ्यूचर रह सकता है। और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ आप लोगों को, कंपनी या ऑटो एंसिलरी सेक्टर ने 2019 और 2020 में ज़्यादा कुछ खास किया नहीं है, अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है। लेकिन अगर अब यहाँ पे पिकअप आता है एक ऑटो इंडस्ट्री में तो इन छोटे-छोटे शेयर्स को अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है। ये कंपनी करती क्या है मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। ये कंपनी देख लीजिए, पॉलीमर्स यानी कि जैसे air filters, air filter assembly बनाती है। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे तो इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस जो कि किसके लिए चाहिए, गाड़ियों के लिए चाहिए, बाइक्स के लिए चाहिए, ये मैन्युफैक्चर करती है। मेटेलिक कंपोनेंट्स भी कंपनी बनाती है और साथ ही साथ लाइटिंग सिस्टम भी कंपनी बनाती है। अब कंपनी का नाम मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, कंपनी का नाम है वेरॉक इंजीनियरिंग लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कंपनी का नाम है वेरॉक इंजीनियरिंग लिमिटेड। अगर हम लोग देखें तो कंपनी 1988 में इस्टेब्लिश हुई थी और औरंगाबाद बेस्ड ये कंपनी है, जो कि ऑटोमोबाइल कंपोनेंट ग्रुप की एक कंपनी है, जो कि ऑटोमोबाइल सेक्टर में काम करती है और मैन्युफैक्चर करती है, सप्लाई करती है ऑटो एंसिलरी किसको, एक ओईएम ग्रुप को, बहुत बड़े ओईएम ग्रुप को। और ऐसा नहीं है कि केवल इंडिया में ही ये कंपनी काम कर रही है, ओवर द ग्लोब, यानी कि अक्रॉस द ग्लोब ये कंपनी काम कर रही है। इंडिया के अलावा फॉरेन्स में भी इसके जो हैं अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं, वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो कंपनी एक मल्टीबैगर स्टॉक बन सकता है अगर कंपनी की परफॉर्मेंस थोड़ी सी अच्छी हो जाए, एक्सपेंसेस थोड़े से कम करें। लेकिन अगेन स्मॉल कैप कंपनियां जो होती हैं रिस्की होती हैं, ये चीज़ें आप लोगों को हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये देख लीजिए प्रोडक्ट मैं कंपनी के बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले it designs, manufactures and supply exterior lighting systems. देख लीजिए क्या मैन्युफैक्चर करती है, डिज़ाइन करती है, मैन्युफैक्चर करती है और सप्लाई करती है exterior lighting system, plastic and polymer components, electric electronic components and precision metallic components to OEM. अब ये ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर जो कि बड़े-बड़े OEM हैं, उनको ये कंपनी जो है अपने प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करके उनको सप्लाई करती है। और कौन-कौन से के लिए, ये देख लीजिए, टू व्हीलर के लिए दे रही है, थ्री व्हीलर के लिए दे रही है, फोर व्हीलर के लिए भी दे रही है। लाइक जैसे पैसेंजर कार हुआ, कमर्शियल व्हीकल हुए, चाहे टू व्हीलर है, थ्री व्हीलर है, और ऑफ हाईवे व्हीकल के लिए भी देती है। ऑफ हाईवे व्हीकल यानी कि मैं बताना चाहूँगा ऑफ हाईवे व्हीकल्स क्या होती हैं, जैसे क्रेन हुआ या ट्रैक्टर हुए, उनको भी ये अपने प्रोडक्ट जो हैं दे रही हैं। तो बहुत बड़ी बात है ये छोटी सी कंपनी। साथ ही साथ देख लीजिए 42 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ इसकी across Asia, Europe, Africa, North and South America, यानी कि सभी कंटिनेंट में इस कंपनी की जो है अभी प्रेजेंस है। ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन उसके अलावा लगभग लगभग सभी जगह कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बने हुए इस छोटी सी कंपनी के। रिसर्च एंड डेवलपमेंट देखेंगे तो 16 रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर्स हैं इसके India, China, USA, Mexico, Germany, Italy, Romania and Poland में। और साथ ही साथ 185 पेटेंट इसने ले रखे हैं ग्लोबली। तो कंपनी ज़बरदस्त है। और कंपनी के जो है आप लोगों को मैंने प्रोडक्ट भी बताए, कंपनी की प्रेजेंस बताई कि कितनी जगह इस कंपनी की प्रेजेंस है, वर्ल्ड वाइड कंपनी काम कर रही है। आज की डेट में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम पे आप लोग देख सकते हैं 370 रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। वेरॉक इंजीनियरिंग लिमिटेड मात्र 100 शेयर से आप लोग यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन खुद की स्टडी करना ज़रूर रहता है। हमारा काम है ऐसे शेयर आप लोगों को बताना जहाँ पे कि अपॉर्चुनिटी एक बनती हुई दिखाई दे रही है। उसके बावजूद अगर पिछले 5 सालों में हम लोग देखेंगे तो शेयर में ये है ज़बरदस्त गिरावट जो है, मैंने आप लोगों को बताया था कि ऑलमोस्ट 70% सस्ता मिल रहा है, 70% नेगेटिव रिटर्न के दिए हैं पिछले 3-4 सालों में और एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है। तो कंपनी का नाम है वेरॉक इंजीनियरिंग लिमिटेड। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक चीज़ कहना चाहता हूँ, डिस्क्रिप्शन में 4 लिंक दिए गए हैं। सबसे पहले aliceblue, उसके बाद Upstox, Zerodha and Angel Broking, चारों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें चारों की सर्विसेज। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा कि शेयर मार्केट के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुँचते रहेंगे और हम लोगों को भी, अ, इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।